Hello everyone, welcome back to this channel, time, speed of distance का problem का एक टोप बारे में बात करते हैं, पर जो स्क्रीन में problem देख रहा है देखो, ये man starts from his house and traveling at 30 किमी पर आवर, 30 किमी पर आवर में जा रहा है हो and he reaches his office late by 10 minutes and traveling at 24 किमी आवर, अगर उन्होंने 24 किमी आवर पर जाते तो he reaches his office late by 18 minutes, मतलब 30 किमी पर आवर पर जाएगा तो 10 minutes पहले पहुचेगा and आपको 24 किमी पर आवर आवर उसमें जाएगा, तो आपको कहा होगा न, 24 किमी मतलब काम स्पीड पर जाएगा, तो 18 minutes late पहुचेगा, तो difference कितना यहाँ देखें, यार, इतना कितना difference आ रहा है, मतलब 10 minutes पहले, 18 minutes अपको लेट and the distance from this house तो यहां पर देखो फर्मुला इसको लगाओ तो इसमें बहुत फायदा होगा भीवान माइनस भीटू मोड इसका मतलब कियाना इस डिफारंस है ठीक के लिफारंस को मोड दिया हुआ है मतलब भीवान बड़ा हो सकता है देल्ती मतलब तो यहां पर देखो 30-24 30-24 करने से 6 आता है 8 को डिवाइड गया है 6 है, मतलब कि आठा मिनिट लेट हुआ 10 मिनिट अबियसली लेट है मतलब 2 लेट है 18-10 हो गया 8 है, तो 8 दिवाइड बए 60 तो 2 वहाँ पर है मिनिट को अपको घंटा में क्या हुआ है किमी पार आवार तो इसमें क्या हुआ 16 किलोमेटर आ रहा है 8 मिनिट को घंटा में ले गया इसलिए 60 से डिवाइड किया 13 into 24, मतलब यहाँ पर फर्मुला है D into V1 into V2 मतलब किया दोनों वेलोसिटी का मल्टिप्लिकेशन है, तो यहाँ पर देखो यहाँ पर देखो आपको office late by 18 minutes 18 minutes late में पहुच रहा है मतलब किया न 8 total 8 divided by 60 मतलब किया गंटा में ले रहा है तो गंटा में लेके आपको 16 किलोमेटर आपको हो रहा है the distance from his house to his office is 16 किलोमेटर तो ऐसे ही आप लोग problem को solve करना चाहा रहे हो तो मतलब किया न 2-3 second में इसका वीडियो जो है इसका बात क्या है इसके बात आपको जो description box में दिया हुआ link है time speed distance का किताब को बहुत follow कीजिए बहुत लोग follow कर रहा है इसलिए मैं बोल रहो खरित के उसको पढ़ाई करो आपको automatic बहुत फायदा होगा थैंक यू best of luck God bless you